चीन आधिकारिक रूप से एक नास्तिक देश है। चीन की सत्ताधारी कम्युनिस्ट पार्टी किसी भी धर्म को नहीं मानती और नास्तिक विचार को प्रमुखता देती है। आधिकारिक रूप से नास्तिक होने के बावजूद चीन की कम्युनिस्ट पार्टी धर्मों को नष्ट करने में नाकाम रही है। वहां की सरकारी मीडिया के मुताबिक चीन ने कम्युनिस्ट पार्टी के रिटायर सदस्यों को भी किसी भी धर्म का पालन करने पर पाबंदी लगा दी है। चीन खुद को तो नास्तिक कहता ही है, साथ में ये भी दावा करता है कि सभी धर्मावलंबी अपनी आस्था को लेकर पूरी तरह से आजाद हैं। चीन की सरकारी मीडिया ने कम्युनिस्ट पार्टी के प्रकाशित हुए नियमों का हवाला देते हुए बताया है कि अब पार्टी के रिटायर कार्यकर्ता भी किसी धर्म का पालन नहीं कर सकते हैं। चीन में भले ही धार्मिक आज़ादी मिली हुई है, लेकिन वहां धार्मिक गतिविधियों को स्वतंत्र होकर अंजाम नहीं दिया जा सकता है। सभी चर्चों को सरकार से मंजूरी लेनी होती है। इसके साथ ही चर्चों की गतिविधियों पर सरकार का नियंत्रण होता है। चीन के शिनजियांग प्रांत में मुस्लिम भी कई पाबंदियों के साथ जी रहे हैं। चीन 21वीं सदी में दुनिया के सबसे ताकतवर देशों की कतार में आकर खड़ा हुआ है। वो दुनिया का सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरिंग देश बन चुका है। चीन इतना ताकतवर है, लेकिन इस देश में धर्मों का संसार यहाँ सबसे लाचार है। एक अनुमान के मुताबिक चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के साढ़े आठ करोड़ कार्यकर्ता हैं। इन्हें सख्त चेतावनी है कि वो किसी भी धर्म का पालन नहीं करेंगे। अगर कम्युनिस्ट पार्टी का कोई कार्यकर्ता किसी भी धर्म का अनुयायी पाया जाता है तो उसे सजा देने का प्रावधान है। वहां की सरकार इस बात को मानती है कि धार्मिक आस्था वामपंथ को कमजोर करती है। पार्टी के सदस्यों को पूरी सख्ती से मार्क्सवादी नास्तिक बनने को कहा जाता है। उन्हें पार्टी का नियम हर हाल में मानना पड़ता है। चीन के पहले कम्युनिस्ट नेता माओ त्से तुंग ने ही धर्म को नेस्तनाबूद करने की कोशिश की थी। उन्होंने नास्तिकवाद को बढ़ावा दिया। अगर चीन में धर्म की बात होती है तो तीन धर्मों पर जरूर विचार किया जाता है। ये हैं कन्फ्यूशियस, बौद्ध और ताओइज्म। कम्युनिस्ट पार्टी की शक्ति के बावजूद चीन में धर्म फला फूला है। यहाँ बौद्ध, ईसाई, इस्लाम और ताओइज्म को मानने वाले सबसे ज्यादा लोग हैं। लेकिन इन सभी धर्मावलंबियों को सरकारी चर्चों, मंदिरों और मस्जिदों के बाहर ही प्रार्थना करनी होती है। पिछले कुछ दशकों में चीन में धर्म को पैर पसारने का मौका मिला है। इस दौरान चीन में मंदिर, मस्जिद और चर्च बने। आज की तारीख में ईसाई धर्म चीन में तेजी से बढ़ता हुआ धर्म माना जा रहा है। एक अनुमान के मुताबिक चीन में सात करोड़ सत्तर लाख लोग ईसाई धर्म को मानते हैं। इन करोड़ों लोगों के लिए आधिकारिक चर्च के अलावा दूसरे चर्चों में प्रार्थना करना आसान नहीं है। चीन में पारंपरिक बौद्ध धर्म और ताओइज्म मानने वाले 30 से 40 करोड़ लोग हैं। चीन में धर्मों पर नियंत्रण का एक व्यावसायिक पहलू भी है। मंदिर में स्थानीय सरकार लोगों को एंट्री पर शुल्क देने पर मजबूर करती है। चीन में बौद्ध धर्म के बारे में कहा जाता है कि ये एकमात्र विदेशी धर्म है जिसकी चीन में सबसे ज्यादा स्वीकार्यता है। चीन में बौद्ध धर्म दूसरी शताब्दी में आया था। आज की तारीख में बौद्ध धर्म चीन के कई हिस्सों में एक महत्वपूर्ण ताकत है। ग्रामीण चीन में इसका खासा प्रभाव है।
इस्लाम चीन में सातवीं शताब्दी में आया था। ये चीन में अरब के व्यापारियों के माध्यम से आया। आज की तारीख में इस्लाम यहाँ अल्पसंख्यक हैं। एक अनुमान के मुताबिक चीन में डेढ़ करोड़ से ज्यादा मुस्लिम हैं। राजनीतिक रूप से चीन में मुसलमानों को महत्वपूर्ण माना जाता है, क्योंकि चीन का मुस्लिम देशों के साथ अच्छा संबंध है। यहाँ के ज्यादातर मुस्लिम सुन्नी हैं, लेकिन इन पर सूफियों का प्रभाव ज्यादा है।